WhatsApp लागतार अपनी सर्विस को अप्ग्रेड कर रहा है ये इंस्टेंट मैसेजिंग आप लागतार अपने यूजर्स को बेहतर एक्सपिरियंस देने के लिए कई नए फीचर्स लेकर आ रहा है अब खबर है कि WhatsApp एक सब्सक्रिप्शन बेस्ट मॉडल पर काम कर रहा है मतलब ये कि अब WhatsApp के कुछ फीचर्स को यूज करने के लिए यूजर्स को पैसे खर्च करने होंगे लेकिन खबराएए नहीं, ये सभी यूजर्स के लिए नहीं होगा दर असल इस सब्सक्रिप्शन मॉडल को WhatsApp बिजनेस के लिए टेस्ट किया जा रहा है इसका मतलब कि ये सिर्फ उन यूजर्स के लिए होगा जो WhatsApp बिजनेस का इस्तेमाल करते हैं एक रिपोर्ट के मताबिक WhatsApp बिजनेस प्रोफाइल के यूजर इस subscription based WhatsApp premium service से opt out भी कर सकते हैं मतलब ये कि ये user के उपर निर्वर होगा कि वो premium feature लेना चाहता है या नहीं user current version भी पहले की तरह ही use कर सकते हैं WhatsApp के subscription model को लेकर April में एक report आई थी report में ये बताया गया था कि WhatsApp premium को Android, desktop और iOS के लिए test किया जा रहा है हाला कि ये एक optional feature होगा WhatsApp की इस subscription service में और क्या खास होगा इसको लेकर अभी तक कोई जानकारी सामने नहीं आई है लेकिन माना जा रहा है कि subscription लेने के बाद WhatsApp business users को कुछ additional features दिये जाएंगे जिसमें एक feature 10 device तक को link up करने का भी हो सकता है आपको बता दें कि अभी तक users 4 device ही link कर पाते हैं हला कि इनके features को लेकर अभी तक किसी भी तरह की आधिकारिक पुस्टी नहीं हुई है गौरतलब है कि अभी हाल ही में WhatsApp ने reaction feature को जारी किया था यानि अब आप chat पर बिना कुछ लिखे emoji की मदद से अपनी भावनाएं जाहिर कर पाएंगे ये feature बिलकुल Instagram के feature जैसा ही है फिलहाल WhatsApp ने शुरुवात में 6 emoji को roll out किया है जिसमें like, love, laugh, surprise, sad और thanks जैसे emoji शामिल है हाला कि बाद में इसमें सभी तरह की emoji को जोड़ा जाएगा हाला कि बाद में जाएगा